आज मैं आपके साथ एक नया नाश्ता शेयर कर रही हूँ। ये उन लोगों के लिए है जिन्हें फ्राई किया हुआ नाश्ता बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए, सभी को बेहद पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही में जो बेल आइकन है उसे दबाएँ ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए सबसे पहले हम मूंग दाल को धो कर ले लेते हैं। यहाँ पे मैंने आधा कप मूंग दाल का इस्तेमाल किया है। इसे हम अच्छे से दो से तीन बार धो कर ले लेते हैं और फिर इसे हम छन्नी में निकाल कर ले लेंगे। जितना भी एक्सेस वाटर है वो हमें पूरी तरह हम निकाल कर ले लेना है। उसके बाद ये दाल को हम मिक्सर जार में डालकर दरदरा सा पीस कर ले लेंगे। दरदरा यानी सूजी जितना मोटा पीस कर ले लेंगे। बिना पानी डाले मैंने इसे इस तरह पीस कर ले लिया है। अब इसे हम मिक्सिंग बाउल में निकाल कर ले लेते हैं और फिर हम इसमें मिला देंगे गर्म पानी। एक कप गर्म पानी का इस्तेमाल मैं यहाँ पे कर रही हूँ। हमने यहाँ पे आधा कप मूंग दाल पीस कर ले लिया है, तो उसमें मैंने ये एक कप गर्म पानी डालकर उसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और ढककर 10 मिनट का रेस्ट दे देंगे। ये देखिए, रेस्ट देने से मूंग दाल अच्छा खासा पानी सोख लिया है और ये बढ़िया से फूल भी गए हैं। अब इसे हम एक परात में निकाल कर ले लेते हैं और उसे फैला देंगे और हल्का सा ठंडा करके ले लेते हैं। ठंडा तो ये हो ही रहा है, साथ ही में हम इसमें डाल देंगे अदरक, मिर्च और लहसुन का दरदरा कुटा हुआ पेस्ट। आप चाहे तो इसे फाइन पेस्ट करके भी डाल सकते हैं। तो ये दो टेबलस्पून पेस्ट इसमें मैंने डाल दिया है और साथ ही में मैंने कुछ कड़ी पत्ते, 10 से 15 कड़ी पत्ते को बारीक काट कर डाल दिया है। आधा कप सूजी और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से मिक्स करके हम ले लेते हैं। ये मूंग दाल का नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिना पानी डाले मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके ले लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देखिए एकदम गाढ़ा है। बस यही सही कंसिस्टेंसी है, हमें इसी तरह का गाढ़ा बैटर चाहिए। अब जब मैं स्टीमर तैयार करके ले लेती हूँ तो मैं ये जो स्टीमर है उसमें पानी डालकर इसे गैस पर गर्म करने रख देती हूँ और ये जो जाली वाली थाली है उसे ग्रीस करके ले लिया है तेल से। और बैटर में हम डाल देंगे आधा टेबलस्पून बेकिंग पाउडर और इसे अच्छे से हमें मिक्स करके ले लेना है। हथेलियों पर तेल लगाकर एक बढ़िया सा हम इसे शेप दे देते हैं कुछ इस तरह।
बस मेंदू वड़ा जो बनाते हैं ना हम, बस उसी का शेप हम दे रहे हैं यहाँ पे। बस इस तरह शेप देकर हम इसे स्टीमर प्लेट पे रखते जाएँगे और जब पूरा प्लेट भर जाए तो हम इसे स्टीमर में रख देंगे और ढककर 10 मिनट का स्टीम दे देंगे। स्टीमर में ये प्लेट रखने से पहले पानी को मैंने अच्छे से उबाल कर ले लिया है। चलिए, अब ये 10 मिनट हो गए हैं, उसे हल्का सा ठंडा भी करके ले लिया है। बड़ी आसानी से ये प्लेट में से निकल जाते हैं, ये चिपके हुए नहीं रहते, तो बढ़िया से ये कुक हो गए हैं। अब और एक प्रोसेस है, वो भी कर लेते हैं। चलिए, कढ़ाई में मैंने तीन टेबलस्पून तेल गरम करके ले लिया है। चाहे तो आप तड़का पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें मैंने थोड़ी सी अजवाइन डाल दी है, एक टेबलस्पून राई के दाने, और जैसे ही राई के दाने चटके इसमें मिला देंगे दो टेबलस्पून सफ़ेद तल। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। थोड़ा सा कड़ी पत्ता इसमें डालकर इसे हम हल्का सा भून कर ले लेंगे और फिर इसमें हम डाल देंगे एक टेबलस्पून पाव भाजी मसाला। जी हाँ, बहुत बढ़िया टेस्ट लगता है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर और एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, जिससे ये नाश्ते का कलर बहुत बढ़िया लगेगा। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके ले लेते हैं और तुरंत ही हम इसमें मिला देंगे आधा कप पानी। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे और हल्का सा उबाल इसमें आना लग जाए तब इसमें हम अपना वड़े मिला देंगे। तो बढ़िया से स्टीम किए हुए बढ़िया से पक गए हैं। बस एक बढ़िया सा तड़का दे रहे हैं हम इसे। अच्छे से हम इसमें मिक्स करके ले लेंगे और पूरी तरह ये पानी सोख ले तब तक हमें इसे पका लेना है। तो लीजिए, बढ़िया सा नाश्ता तैयार है। देखते ही खाने का मन कर रहा है, है ना। और ये देखिए, पूरी तरह पानी ख़त्म हो गया है इसमें से, पूरी तरह पानी इसने सोख लिया है। आइए तो इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। आप चाहे तो कोई भी डिप के साथ इसे खा सकते हैं, लेकिन ये बढ़िया सा तड़का देने के बाद अब आपको किसी भी डिप की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे मैं तोड़कर बताती हूँ। देखिए कितना बढ़िया, अंदर से सॉफ्ट और ऊपर से एकदम मसालेदार। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ। Till then, bye.